हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम काव्या है और आज हम एक इयररिंग का पीस बनाने जा रहे हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना। और आज हम बनाने जा रहे हैं इसका सेकंड पेयर। तो वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इससे इसमें मैंने वाइट बीट्स यूज़ किए हैं। तो सबसे पहले मैंने एक वायर का जो पीस है इसे हमें कट करना होगा। सो, ये टूल्स हैं, ये जैसे कटर है, ये प्लायर है, इससे हम किसी भी चीज़ को बेंड कर सकते हैं और ओपन और क्लोज कर सकते हैं। ये जंप रिंग्स हैं, ये बीड्स हैं और इन्हें हेड पिंस कहते हैं, इन्हें आई पिंस कहते हैं, इन्हें लॉकेट स्टैंड कहते हैं और इन्हें जंप रिंग्स कहते हैं जो बहुत ज़रूरी होती है, और इन्हें नेकलेस लॉक कहते हैं। और ये रहे कुछ इयर रिंग हुक्स, जैसे कि आप इसे देख सकते हैं, इसमें गोल्डन में भी है कुछ इस तरीके से। सो, अभी हम बनाने पे मूव करते हैं। ये आपको अमेज़ॉन या किसी भी वेबसाइट पर इजीली मिल सकता है। ये आपको मीशो, अमेज़ॉन या मिंत्रा पे भी मिल सकता है। So let's get started. So सबसे पहले हमें इस थ्रेड को छोटे पीसेस में कट करना होगा। तो मैंने इसे एक छोटा पीस में इस तरीके से कट करा है। आप इसको अपनी साइज़ के हिसाब से कट कर सकते हैं, जितना बड़ा आपको लेना है, बनाना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे कुछ बीट्स को इंसर्ट करना होगा। इसमें मैंने सिक्स बीट्स पहले इंसर्ट किए हैं, उसके बाद सिक्स बीट्स इंसर्ट करने हैं, बीच में एक जाइंट बीट इंसर्ट करना है। तो फ्रेंड्स, ये डालने के बाद बीट्स ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो ये अभी पीछे से बहुत लॉन्ग है, तो सबसे पहले हमें इसे क्रिस क्रॉस करके टाई कर देना है इस तरीके से। देखिए, तो एक सर्कल में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद हमने इसमें अच्छे से नॉट लगा देना है। Not tie करने के बाद कुछ इस तरीके से लगता है। Not tie करने के बाद मैंने वो लॉन्ग हिस्सा कट कर दिया है, तो वो कुछ इस तरीके से है। तो अब इसमें थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा रह रहा है, तो उसे हम कट कर लेंगे। कुछ ऐसे मैंने कट कर लिया है, तो अभी ये ख़त्म हो चुका है इसका एक्स्ट्रा पीस। तो आप देख सकते हैं इसका सेकंड पेयर कुछ इस तरीके से है। अभी हम इसमें हुक इंसर्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको कहा था कि जंप रिंग बहुत ज़रूरी होती है, तो उसके लिए हमने ये जंप रिंग को ले लिया है और वन पीस जंप रिंग को हमने लेकर कुछ इस तरीके से प्लायर से पकड़ेंगे एंड then पकड़ने के बाद इसको क्रिस करेंगे, क्रिस क्रॉस करेंगे, कुछ ऐसे यहाँ पर डाल देंगे। तो अब हमने इसमें इंसर्ट कर दिया है। तो अब हम इसके अंदर इस इयररिंग हुक को डालने के बाद कुछ ऐसे ये इंसर्ट हो गया है। तो एक सेकेंड, शेप तो सो फ्रेंड्स, हमारा नेक पीस इयररिंग बन के रेडी है। तो आप कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कि कितना प्यारा लग रहा है और हम इसे पहन भी सकते हैं easily. So thank you for watching this video, and again if you like this video so like, share and subscribe this channel. Bye bye.